2024 के lok sabha chunav की घोषणा से पहले ही बिहार में सियासी समीकरण बदलता दिखाई दिया। इंडी गठबंधन को मजबूती से आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे नीतीश कुमार ने ही पाला बदल दिया और वो NDA का हिस्सा हो गए। ऐसे में बिहार में सियासी समीकरण ही बदलता हुआ दिखाई दिया। लेकिन इससे जहां बीजेपी एक तरह से बिहार में अपनी मौजूदगी को मजबूत मान रही है, वहीं बिहार की सियासत का एक खिलाड़ी ऐसा भी है जिसकी स्थिति अब तक साफ नहीं हो पाई है, chirag paswan. LJP रामविलास का नेता chirag paswan, रामविलास पासवान के बेटे chirag paswan जो कि खुद सांसद हैं, लेकिन हुआ ये कि उनकी अपनी पार्टी एलजेपी पिछले कुछ वक्त में जिस स्थिति में दिखाई दे रही है उसे लेकर असमंजस बना रहा। असमंजस उनके अपने ही चाचा ने पैदा किया। दरअसल छह ऐसे सांसद हैं जो एलजेपी के चुनाव चिन्ह पर चुनाव जीते, लेकिन खास बात यह कि पांच सांसदों ने बगावत की और chirag paswan से अलग उनके चाचा के साथ पार्टी का नेतृत्व अलग होता दिखाई दिया और तब दावा यह किया गया कि असली एलजेपी वही है। chirag paswan अकेले सांसद के तौर पर अलग रह गए और ऐसे में एलजेपी के वो एक ऐसे सांसद हैं जो अपनी पार्टी में इकलौते सांसद दिखाई दे रहे हैं एलजेपी रामविलास में। लेकिन ऐसे में जबकि अब इंडी गठबंधन ने एक बड़ा ऑफर chirag paswan को दे दिया है। chirag paswan जिन्हें कि यह कहा गया कि आपको six plus two plus two का ऑफर इंडी गठबंधन की तरफ से है, मतलब ये कि chirag paswan जब एलजेपी के नेता थे, छह सीटें उनकी पार्टी ने जीती थी, उन छह के अलावा दो सीटें और बढ़ाकर बिहार में इंडी गठबंधन उन्हें देने को तैयार है, यानी कि आठ सीटों पर chirag paswan की पार्टी चुनाव लड़ सकती है। इसके साथ ही प्लस टू का ऑफर भी है जो कि उत्तर प्रदेश में दो और सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए उन्हें ऑफर देता दिखाई दे रहा है। ऐसे में जबकि chirag paswan के चाचा केंद्रीय मंत्री हैं, NDA का एक बड़ा हिस्सा हैं, खुद chirag paswan के भविष्य में क्या स्थिति होगी, वो किस पाले में होंगे, अब तक ये साफ नहीं हो पाया। हालांकि अब तक लगातार chirag paswan खुद को मोदी का हनुमान कहते रहे हैं, लेकिन हनुमान क्या तूफान लाने वाला है और क्या उनकी स्थिति बिहार के सियासी समीकरण को बहुत स्तर पर बदल कर भी रख सकती है? क्योंकि अगर बिहार की बात करें तो तकरीबन इसी समुदाय जहां से chirag paswan आते हैं, पांच दशमलव पांच प्रतिशत के आसपास उनका वोट परसेंटेज है। ऐसे में माना यह जा रहा है कि चिराग की पार्टी को अब यह तय करना है कि क्या वो NDA के साथ ही रहना चाहेंगे या इंडी गठबंधन जिनसे कि उन्हें एक बड़ा ऑफर मिला है उस तरफ जाएंगे, और ऐसे में उनकी मौजूदगी एक नया समीकरण बनाती दिखाई दे सकती है। बहुत जल्द इस पर भी फैसला होने की बात कही जा रही है और अब गेंद है chirag paswan के पाले में।